नमस्कार दोस्तों, आज हम भक्ति काल की पृष्ठभूमि पर बात करेंगे। भक्ति काल की राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक पृष्ठभूमि पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। और भक्ति काल की जो दार्शनिक पृष्ठभूमि है वो हम हमारी दूसरी वीडियो में डिस्कवर मतलब उसके बारे में डिस्कस करेंगे। दार्शनिक पृष्ठभूमि थोड़ा सा हमारा जो भक्ति आंदोलन है उससे मिला जुला है, तो मैं चाहती हूँ कि उसको एक अलग वीडियो में कवर किया जाए। यहाँ पर हम आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक पर बात करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं भक्ति काल की पृष्ठभूमि। देखिए, जिसकी राजनीतिक पृष्ठभूमि, आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक है ना, ये तो हम बात करेंगे। उसके बाद जो दार्शनिक पृष्ठभूमि है वो जो दूसरी वीडियो में कवर करेंगे, उसमें वेद से बुद्ध तक, आलवर और नैनार, शंकराचार्य, वैष्णवाचार्य, निर्गुण संत साहित्य, सूफी भक्ति साहित्य, निर्गुण संत साहित्य और सूफी भक्ति साहित्य, इनकी तो विशेषताओं पर भी हम बात करेंगे। और वो दार्शनिक पृष्ठभूमि में नहीं, वो किसी दूसरी वीडियो में डिस्क मतलब उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक्स ना छो मतलब बहुत छोटे छोटे नहीं करना चाहती मैं, इसको एकदम प्रॉपरली अच्छे से प्रिपेयर करना चाह करवाना चाहती हूँ, ताकि अगर निर्गुण संत साहित्य पर एग्ज़ाम में आ गया और वो पंद्रह नंबर का है तो एटलीस्ट आप पंद्रह नंबर का करने लायक हों। ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको ऊपर ऊपर से उसके बारे में पता है, फिर ऐसे में पाँच या छः नंबर लाकर कोई फ़ायदा नहीं है। तो हम उसी हिसाब से एग्ज़ाम की दृष्टि से इनको प्रिपेयर करेंगे। और इस वीडियो का उद्देश्य भी आप क्या कि आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाए, ठीक है। तो भक्ति काल का उदय, उसमें अलग अलग विद्वानों के अलग अलग मत हैं। भक्ति आंदोलन हम कवर करेंगे, वैशिष्टवाद, अद्वैतवाद, मतलब इसमें इन सब पर बात करेंगे, है ना। वो हम भक्ति आंदोलन अलग वीडियो में कवर करेंगे और दार्शनिक पृष्ठभूमि है वो अलग वीडियो में कवर करेंगे। तो ये जो मैं जो कहती हूँ ना कि अलग वीडियो में कवर करेंगे, ये अलग अलग टॉपिक्स हैं। जब मैं आपके लिए ये वीडियोस ले आऊँगी ना तो ये कॉन्सेप्ट्स भी आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, है ना। दक्षिण भारत में भक्ति आंदोलन का कैसे उदय हुआ उस पर हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए, तो अभी हम समझेंगे कि भक्ति काल की समय सीमा क्या है, उसकी राजनीतिक पृष्ठभूमि क्या है, है ना, ये धार्मिक वगैरह वो सब हम जानेंगे। तो देखो, ऐतिहासिक दृष्टि से भक्ति आंदोलन के विकास को दो चरणों में बांटा जा सकता है। पहले चरण के अंतर्गत दक्षिण भारत का भक्ति आंदोलन आता है। इस आंदोलन का काल छठी शताब्दी से लेकर तेरहवीं शताब्दी तक का है। दूसरे चरण में उत्तर भारत का भक्ति आंदोलन आता है। इसकी समय सीमा सीमा तेरहवीं शताब्दी के बाद से सत्रहवीं शताब्दी तक है। इसी चरण में उत्तर भारत इस्लाम के संपर्क में आया। देखो, तो जो भक्ति काल है उसकी समय सीमा जो तेरहवीं शताब्दी से सत्रहवीं शताब्दी तक मानी जाती है। और ये भक्ति काल में ही जो हमारा उत्तर भारत है, क्योंकि पश्चिम से आ, इस्लाम के लोग आए थे, तुर्की आए थे, है ना, तो उत्तर भारत में इस्लाम इस्लाम जो थे, उत्तर भारत है वो इस्लाम के संपर्क में आया। और उसके बाद फिर और हिंदी साहित्य के आदिकाल जो भक्ति काल है उसका संबंध भी उत्तर भारत के भक्ति आंदोलन से है। देखो, भक्ति आंदोलन की आवश्यकता क्यों पड़ी थी, मतलब ये भक्ति आंदोलन क्यों हुए थे, है ना, ये क्योंकि जो एक धर्म है, फिर विभिन्न धर्मों के लोग आ रहे हैं, फिर वो अपना धर्म प्रचार करते हैं, कई बार शासक के कारण फिर वहाँ की जो जनता होती है अपने धर्म परिवर्तन कर लेती है, तो ऐसे में समय की आवश्यकता के साथ आंदोलन होते हैं, तो उस, उस समय तब भक्ति आंदोलन हुआ था, है ना। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति काल की समय सीमा, ये ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति काल की समय सीमा सन 1318 से सोलह सौ तिरालीस, है ना, ईश मानी है। आगे के इतिहासकारों ने भी इसी समय सीमा को स्वीकारा है। भक्ति काल के काल विभाजन की विस्तृत जानकारी हम इस पाठ्यक्रम के खंड एक की पहली इकाई में आपको दे चुके हैं। देखो, ये जो मतलब जिस बुक से मैं आपको पढ़ा रही हूँ उसमें भक्ति काल के काल विभाजन का मतलब हम इसमें दिया भी है और मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना चुकी हूँ। भक्ति काल के जो काल विभाजन है और नामकरण है उस पर आप उस वीडियो पे जाइए और उसको ज़रूर देखिए, है ना। अब इसकी जो राजनीतिक पृष्ठभूमि है, तो राजनीतिक दृष्टि से भक्ति काल का विस्तार मुख्य रूप से तुगलक वंश से लेकर मुगल वंश के बादशाह शाहजहां तक के शासनकाल को माना जाता है, है ना। तो राजनीतिक दृष्टि से मतलब इसमें बताया गया है कि जो भक्ति काल है उसका विस्तार यहाँ जो तुगलक वंश सबसे पहले उनका शासन हुआ था भारत में, वहाँ से लेकर फिर मुगल वंश के जो बादशाह थे शाहजहां, वो आखिरी शासक माने जाते हैं मुगलों के, है ना। इसलिए भक्ति काल की राजनीतिक पृष्ठभूमि को समझने के लिए तत्कालीन राजनीतिक गतिविधियों को समझना आवश्यक है। तो मैं नहीं चाहती कि हिंदी साहित्य में हम ज़्यादा इतिहास को मतलब इतिहास की बातें करें, तो इसको हम ऊपर ऊपर से ही समझेंगे, ठीक है। तो दसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में पश्चिमोत्तर मार्ग से तुर्क, है ना, तो क्या हुआ था, भक्तिकाली एक ऐसा समय था जब हमारा जो देश है वो मुगलों के संपर्क में आया था, है ना। दसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में पश्चिम उत्तर, पश्चिम उत्तर से जो मार्ग है वहाँ से तुर्क का भारत पर आक्रमण हुआ था। फिर राजपूत राजाओं की पारस्परिक फूट और शत्रुता के परिणाम स्वरूप पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गौरी के हाथों और जयचंद कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा मारा गया। इसके पश्चात ही दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई। तुर्क आक्रमणकारियों द्वारा शासित राज्य को दिल्ली सल्तनत के नाम से पुकारा जाता है। ये तो आपको अच्छे से समझ में आ ही गया होगा, है ना, कि वो पश्चिम उत्तर से भारत में आए थे, उन्होंने जो हमारे राजपूत राजा थे उनके बीच पारस्परिक फूट का उन्होंने फ़ायदा उठाया और उन्होंने फिर पृथ्वीराज चौहान को हराया था। किसने? मोहम्मद गौरी ने और कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ठीक है, हराया था, उन्हें मार दिया। और उसके बाद फिर दिल्ली में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई। दिल्ली सल्तनत वो है जो तुर्क आक्रमणकारी जो शासित राज्य थे उसे दिल्ली सल्तनत के नाम से जाना जाता है, ठीक है। फिर इसके बाद ये इतिहास के बारे में है, आप चाहें तो मैं स्लो स्लो आगे बढ़ा रही हूँ, आप चाहे तो रोक के पढ़ सकते हैं, बाकी हमारी हिंदी साहित्य की दृष्टि से इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है।
उसके बाद फिर हम इसकी आर्थिक पृष्ठभूमि की, आर्थिक और सामाजिक पृष्ठभूमि की बात करें तो केंद्रीकृत शासन व्यवस्था, तुर्कों के द्वारा भारत में शासन कायम करने से लेकर शाहजहां तक के राजनीतिक इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण तथ्य केंद्रीकृत शासन व्यवस्था है, है ना। तुर्कों द्वारा जो भारत में शासन कायम करने, तुर्क ने भारत में शासन कायम कर लिया था, फिर उसका शाहजहां आखिरी शासक रहे मुगलों के, है ना। फिर यहाँ से उनकी यही मतलब उनकी जो राजनीतिक पृष्ठभूमि थी, फिर उसका जो उनका सामाजिक और आर्थिक पृष्ठभूमि है उसमें हम देखेंगे कि वो केंद्र के उनकी शासन व्यवस्था थी। तुर्कों के पतन और मुगल साम्राज्य के स्थापित होने के बीच के महत्वपूर्ण तथ्य केंद्रीकृत शासन व्यवस्था है। तुर्कों के पतन और मुगल साम्राज्य के स्थापित होने के बीच के कुछ वर्षों को छोड़ दे तो पूरा उत्तर भारत एक केंद्रीकृत शासन व्यवस्था के अधीन रहा। मतलब जहाँ पर विभिन्न क्षेत्र हैं वो एक ही महत्वपूर्ण जो ताकत है उसके अंडर में रहे, है ना। कभी कभी तो साम्राज्य के विस्तार का विस्तार दक्षिण भारत और बंगाल तक फैल गया, है ना। कभी कभी उनका साम्राज्य का विस्तार था वो कहाँ, दक्षिण, हमारे भारत के जो दक्षिण में है वहाँ, और उत्तर भारत में ही नहीं, मतलब यहाँ पर दक्षिण भारत में भी और बंगाल में भी ये केंद्र की शासन व्यवस्था हमें देखने को मिलती है। केंद्रीकृत और स्थिर शासन का अर्थव्यवस्था पर सबसे अच्छा प्रभाव पड़ा, उसे हम उत्तर भारत के संदर्भ में भी देख सकते हैं। देखो, जो केंद्रीकृत और स्थिर शासन व्यवस्था थी उससे हमारी जो अर्थव्यवस्था थी उसको फायदा हुआ था, वो कैसे, वो अभी बताती हूँ, है ना। क्योंकि देखो बंगाल तक भी इसको देखा जा सकता है, मतलब मुगल जो थे उन्होंने आ, मतलब वो बंगाल में, क्योंकि बंगाल बंगाल में रहकर फिर वहाँ से आगरा और लखनऊ, है ना, फिर क्या बोलते हैं यहाँ पटना, ऐसे क्षेत्रों में रह के उन्होंने अपना शासन संभाला था, और दिल्ली में रहकर उन्होंने अपना शासन संभाला था, और आ, बंगाल को, बंगाल की गद्दी पाने के लिए भी लड़ाइयाँ हुई थी, तो इसीलिए इसको कहा जाता है कि बंगाल फैल गया था। तुर्कों ने शासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए केंद्रीय प्रशासन और स्थानीय प्रशासन की व्यवस्था की, है ना, कि उन्होंने ना अच्छे से उनका शासन चल सके, इसीलिए उन्होंने केंद्रीय स्तर पे उन्होंने अपने एडमिनिस्ट्रेशन की स्थापना की थी, और साथ ही जो जो छोटे छोटे क्षेत्र थे वहाँ पे भी प्रशासन की व्यवस्था की थी। आय और व्यय का हिसाब रखने के लिए अधिकारियों की नियुक्ति की गई थी, है ना। और उसके बाद फिर देखो गाँवों में खुद मुकदम और पटवारी के माध्यम से भू राजस्व की वसूली की जाती थी। इसी तरह केंद्र से लेकर गांव तक एक सुचारू व्यवस्था कायम हुई। तुर्कों द्वारा स्थापित प्रशासनिक व्यवस्था आगे के शासकों द्वारा भी कुछ सुधारों के साथ अपनाई जाती रही। और फिर शहरी एवं व्यापार, शहरी समाज एवं व्यापार। तुर्कों के आने के बाद दूसरी महत्व दूसरा महत्वपूर्ण परिवर्तन शहरों का उदय है। दिल्ली, आगरा, बनारस, इलाहाबाद, पटना आदि कई शहरों का उदय हुआ। तुर्क जो थे उनके आने के बाद ना दूसरा जो महत्वपूर्ण परिवर्तन हुआ शहरों का उदय था, जैसे दिल्ली, आगरा, बनारस, इलाहाबाद, पटना आदि कई शहरों का उदय हुआ। ये शहर आगे चलकर प्रमुख व्यापार केंद्र है ना। तो जो तुर्क थे उन्होंने ना शहरों को बसाया, है ना, जैसे दिल्ली हो गया, आगरा हो गया, बनारस हो गया, इलाहाबाद हो गया, पटना हो गया, और ये शहर आगे चलकर प्रमुख व्यापारिक केंद्र बने, है ना। उसके बाद फिर व्यापार के माध्यम से गाँव, कस्बे, शहरों से संबंध संबंध स्थापित हुए। इस तरह गाँव का अलगाव दूर हुआ। मतलब ऐसा नहीं था कि शहरों से गाँव अलग कट के रहे, नहीं, इससे क्या हुआ, व्यापार के माध्यम से गाँव कस्बों से जुड़ गए। तुर्कों के साथ नई तकनीक भारत आई। इसमें चरखा, धुनकी, रहट, कागज, चुंबकीय कुतुब कुतुबनुमा समय सूचक उपकरण, घुड़सवार सेना, प्रौद्योगिकी प्रमुख है। नई तकनीकों का प्रभाव उद्योग और व्यापार पर पड़ा। चरखे के आने से वस्त्र उद्योग में काफ़ी बढ़ोतरी हुई। कारीगरी की क्षमता बढ़ जाने से वस्त्र उद्योग भारत का सबसे बड़ा उद्योग हो गया। लेकिन अभी आप देखेंगे कि देखो कबीर के साहित्य में कई रूपक बुनाई उद्योग से हैं, जैसे छीनी छीनी बीनी चदरिया इसका प्रसिद्ध उदाहरण है। तो जो हमारे रचनाकार थे वो समय के साथ समय की जो वातावरण में जो चल रहे हैं समाज में उस पर रचनाएं करते थे। इस दौर में सड़कों के निर्माण का कार्य बड़े पैमाने पर हुआ, है ना। तो उससे क्या हुआ कि व्यापार में आसानी हुई, है ना। जैसे तुर्क शासक शेरशाह, मुगल शासक सभी ने सड़कें बनवाई, सड़कों के किनारे सराय बनाकर यात्रियों के ठहरने की व्यवस्था की, है ना। तो ये समाज में परिवर्तन दिखाते हैं, वहाँ की पृष्ठभूमि दिखाते हैं। कुल मिलाकर देखें तो इस काल में नई शिल्पी वर्ग का उदय हुआ। भक्ति के कई संत कवि इस शिल्पी वर्ग से आते हैं। तो भक्ति काल में कई जो कवि थे, संत थे, वो शिल्पी वर्ग से थे। उनके बारे में हम पढ़ेंगे आगे अभी, है ना। जो जो मुगल शासक थे वो किलों और महलों का भी निर्माण करवाते थे, है ना। और वो वहाँ पे मतलब अपनी वो शिलालेख पर रचना करवाते थे, उस पर लिखवाते थे, है ना। तुर्कों से लेकर मुगल काल तक उत्तर भारत में देशीय व्यापार के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी बढ़ गया, है ना। अब उसके बाद आगे पढ़ते हैं ग्रामीण समाज। गाँव के किसानों की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी। बार बार उन्हें अकाल का सामना करना पड़ता था। सिंचाई के साधनों, रहट आदि के आने से उत्पादन में बढ़ोतरी हुई और गाँव के लोग वस्त्र उद्योग से जुड़े। फिर भी स्थिति में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं हुआ। कई बार तो किसानों ने विद्रोह भी किया, लेकिन विद्रोहों को बुरी तरह से कुचल दिया जाता था। जमींदार और व्यापारी वर्ग की तुलना में उनकी स्थिति बहुत खराब थी। तुलसीदास के साहित्य में यह पीड़ा मौजूद है। अकाल और भूख की पीड़ा का मर्मिक चित्रण तुलसीदास ने किया है। कली बरही बार दुकाल परे, बिनु अन्न दुखी सब लोग मरे, है ना। तुलसीदास तुलसीदास ग्रामीण चेतना के कवि हैं। उनका साहित्य तत्कालीन ग्रामीण समाज की दशा का दस्तावेज है। देखो उन्होंने लिखा है, खेती ना किसान को भूख, भिखारी को ना भीख, बलि बनिक को बनिज न चाकर को चाकरी, जीविका विहीन लो सिद्ध मान सोच बस कहे एक एकन सो कहाँ जाए का करी, है ना। तो उन्होंने अपनी रचना में ऐसे मतलब बताया है कि किसान को ही जब खेत ना, भिखारी को भीख ना मिले, है ना, ऐसे। तो ज़मींदारों के द्वारा किसानों का शोषण होता था। दरिद्रता का दुख तुलसी की निम्नलिखित पंक्तियों में देखा जा सकता है, नहीं दरिद्र सम दुख जग माही, है ना। उसके बाद है जाति व्यवस्था। ग्यारहवीं शताब्दी के आसपास हिंदू धर्म को कर्मकांड के माध्यम से एकीकृत करने की कोशिश हुई, है ना। जाति उस समाज के बारे में हम मतलब देख रहे हैं कि किस प्रकार हिंदू जो धर्म था वो कर्मकांडों के माध्यम से उसे एक साथ लाने का प्रयास किया गया था। मुस्लिम समाज भी नस्ल और जाति वर्गों में विभाजित रहा। तुर्कों, ईरानी, अफगानों और भारतीय मुसलमानों में एक दूसरे के साथ वैवाहिक संबंध नहीं होता था। मुसलमानों में श्रेष्ठता की भावना, पारस्परिक विवाहों का धार्मिक निषेध और एक साथ बैठकर भोजन न करने के कारण हिंदू और मुसलमानों के बीच सामाजिक मेल मिलाप अधिक नहीं था। इन प्रतिबंधों के बावजूद हिंदू और मुसलमानों के बीच सामाजिक संपर्क बना रहा। भक्ति आंदोलन की कृष्ण मार्गी धारा में कई भक्त मुसलमान थे। जाति व्यवस्था का विरोध नाथों और सिद्धों ने किया और आगे इस परंपरा में संत भक्तों की वाणियों को देखा जा सकता है। देखो तो क्या हुआ कि हिंदू और मुसलमानों में वैवाहिक संबंध तो होते नहीं थे और मुसलमानों ने श्रेष्ठता की भावना और धर्म परिवर्तन पर निषेध, एक साथ बैठकर भोजन ना करने के कारण हिंदू और मुसलमानों के बीच आपसी संबंध भी, आपसी मेल मिलाप भी नहीं हुए। भक्ति आंदोलन में कृष्ण मार्गी जो थे उसमें मुसलमान भी थे और क्या बोलते हैं, ये सारी बातें बोली गई हैं। कबीर कठोर शब्दों से मैं पूछते हैं, जेतु बाभन बाभनी का जाया तो आन बाट होई काहे न खाया, है ना। उसके बाद तुलसी के साहित्य में वर्ण व्यवस्था को लेकर अंतर्विरोध है, तो कहीं वे वर्ण व्यवस्था का समर्थन करते हैं और कहीं वे वर्ण व्यवस्था को शुद्ध होकर लिखते हैं, वर्ण व्यवस्था से शुद्ध होकर लिखते हैं, दुखी होकर लिखते हैं ना। तो उसके बाद फिर ये हमारे धार्मिक पृष्ठभूमि है। तुर्कों के आगमन और दिल्ली सल्तनत की स्थापना विकास खलबली दोनों साथ लेकर आया, है ना। देखो विकास भी लाया तो साथ में खलबली भी लाया। साम्राज्य के विस्तार के साथ यह प्रक्रिया कई चरणों में जारी रही। देखो किंतु जैसा जैसे ही आगे भी, हाँ, किंतु जैसे ही कोई प्रदेश जीत लिया गया वैसे ही शांति और विकास की प्रक्रिया आरंभ हो गई। भारत में जमने के बाद तुर्कों ने अपने मस्जिदों का निर्माण करवाया। हिंदुओं और जैनों आदि के पूजा स्थलों के प्रति उनकी नीति मुसलमान ये धार्मिक पृष्ठभूमि के बारे में हम पढ़ रहे हैं ना। हिंदू और जैनों आदि की पूजा स्थल के प्रति उनकी नीति मुसलमान, मुस्लिम कानून यानी शरीयत पर आधारित थी, जो अन्य धर्मों के नए पूजा स्थलों के निर्माण की इजाज़त नहीं देता। फिर भी गाँव में जहाँ इस्लाम का प्रचार नहीं था, मंदिरों का निर्माण, मंदिरों के निर्माण पर कोई प्रतिबंध नहीं था, किंतु युद्ध काल में इस उदार नीति का पालन नहीं किया जाता था। तो इसमें हम देख सकते हैं कि जो मुसलमान थे वो स्वयं तो अपने मंदिर, मस्जिदों का निर्माण करवाते थे, लेकिन जो केंद्रीय शहर, मुख्य शहर थे वहाँ पे मंदिरों का निर्माण नहीं करवाने दिया जाता था, लेकिन गाँवों में मंदिरों का निर्माण होता था। वो अपने शासनकाल में मुस्लिम धर्म को अधिक प्रचारित करना चाहते थे। ठीक है, तो धर्म परिवर्तन कर इस्लाम स्वीकार करने, देखो साधारणतः इस काल में इस्लाम स्वीकार करने के लिए बल का प्रयोग नहीं किया जाता था। धर्म परिवर्तन कर इस्लाम स्वीकार करने का कारण राजनीतिक आर्थिक लाभ की आशा और सामाजिक पृष्ठभूमि प्रतिष्ठा प्राप्त करने की ललक थी। कभी-कभी जब कोई प्रसिद्ध शासक या जनजाति का प्रधान धर्म परिवर्तन करता था तो उसकी प्रजा उसका अनुकरण करती थी। तो उसके बाद फिर इसमें हमने देखा कि वो स्वयं नहीं कहते थे, जो ज़बरदस्ती से धर्म परिवर्तन नहीं करवाते थे, लेकिन प्रतिष्ठा पाने के लिए कई बार शासक के धर्म परिवर्तन के बाद वहाँ की जो प्रजा थी वो अपना धर्म परिवर्तन कर लेती थी। हिंदू धर्म का इस्लाम से संपर्क तुर्कों के आने से बहुत पहले ही आरंभ हो चुका था। तुर्कों के भारत आगमन के बाद यह प्रक्रिया तेज हो गई। हिंदू और मुसलमान दोनों में कुछ कट्टर लोग धर्मांध फैला रहे थे। वे लोग दोनों धर्मों के बीच आभाषित होने वाली पारस्परिक विरोध प्रकृति को रेखांकित कर रहे थे, है ना। कुछ ऐसे असामाजिक तत्व होते हैं जो समाज में शांति नहीं रहने देते हैं। उसके बाद भक्ति आंदोलन और सूफीवाद के रूप में दिखाई देने लगी। कौन सी आगे चलकर यह प्रक्रिया धर्म के क्षेत्र में भक्ति आंदोलन और सूफीवाद के रूप में दिखाई देने लगी देने लगी। यह प्रक्रिया पंद्रहवीं शताब्दी में तेजी तेज तेजी से चली और मुगल काल सोलहवीं और सत्रहवीं सदी में काफ़ी प्रबल हो गई। इतना होते हुए भी यह मान लेना गलत होगा कि टकराव खत्म हो गया था, बल्कि मेल मिलाप की प्रक्रिया एवं टकराव साथ साथ चलते रहे। कुछ शासकों शासकों के काल में मेल मिलाप की इस प्रक्रिया को धक्का लगता था, जबकि कुछ अन्य शासकों के काल में अधिक तेजी से इसका विकास होता था। इस यह टकराव और मेल मिलाप विशेषाधिकारी और शक्तिशाली लोगों तथा तथा मानवतावादी विचारों से प्रभावित आम जनता के बीच संघर्ष का रूप था। भक्ति का आंदोलन के सभी भक्त कवि सबसे पहले मानवतावादी थे। देखिए, तो इसमें बताया गया है कि जब लोगों में टकराव होते हैं तो ऐसा नहीं है मात्र टकराव होते हैं, मेल मिलाप की प्रक्रिया भी उस समय में चली। विभिन्न प्रकार के जब जब सब मुस्लिम धर्म को मानने वाले लोग आए तो उन्होंने उनके धर्म को भी जाना, उनके बीच मेल मिलाप भी हुए, है ना। तो और जो भक्ति आंदोलन के जितने भी भक्त कवि हैं वे सभी मानवतावादी थे, है ना, ये बातें बोली गई हैं। और जो मुगल काल था वो सत्रहवीं और सोलहवीं सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में सबसे अधिक प्रबल था। अब जो इसकी दार्शनिक पृष्ठभूमि है जिसमें वेद, वेद से बुद्ध तक ये सारी आदि जो हम पढ़ेंगे, ये हम मतलब हमारे आगे अलवर और नैनार्स इन सब के बारे में ना हम हमारे आगे आने वाली जो वीडियो है ना उसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और पसंद आई हो तो लाइक करें और हम इसी तरह आपके लिए स्टडी मटेरियल्स लाते रहेंगे। अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।